कवर्धा से एक बड़ी वारदात सामने आई है, साली के साथ सामुहिक दुशकर्म, जीजा ने चार दोस्तों के साथ वारदात को दिया अंजाम, कवर्धा जिले से एक दर्दनात मामला सामने आया है, जहां 23 वर्षिय आदिवासी महिला के साथ सामुहिक दुशकर्म किया गय मामला भोरम देव थानक शेत्र का है मिली जानकारी के मुताबिक कवर्धा जिले के भोरम देव गाव में रहने वाली एक आदिवासी महिला के साथ सामूहिक दुशकर्म करने का मामला सामने आया है वही बताया जा रहा है कि दुशकर्म करने वाला कोई और नहीं बलकी उसके जीजा ही है, जीजा ने अपने चार दोस्तों के साथ इस वारदात को अंजाम दिया है। आरोपियों ने पीडिता को शराब पिलाकर दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया। घटना के बाद सभी आरोपी वहां से मौके में ही फरार हो गए। जिसमें से एक संदिग्धर व्यक्ति को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और पूचताच जारी है। घटना भोरम देव थानक शेत्र का है। पुलिस मामले की जाच में जुटी हुई है और आरोपियों की खोज कर रही है।